Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे नंबर सिस्टम के प्रश्नों की और इस वीडियो में देखेंगे योग, अंतर और गुणा पर आधारित प्रश्न। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन यहाँ पर लिखा हुआ है, दो संख्याओं का योग 40 है तथा उनका अंतर 6 है, तो बड़ी संख्या क्या होगी। यदि इस टाइप के प्रश्नों को करने में आपको कोई प्रॉब्लम है तो इस वीडियो को आप अंत तक देखते रहिए। इस वीडियो को देखने के बाद इस तरह के सभी प्रश्नों का सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा और दो से तीन सेकंड में आप सभी प्रश्नों को हल कर देंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आपको दिया गया दो संख्याओं का योग कितना है, चालीस। तो यहाँ पर योग लिख लीजिए आप चालीस, योग चालीस दिया गया है तो योग को लिख लीजिए चालीस। अंतर दिया गया है कितना, अंतर आपका दिया गया है छः, तो आप अंतर लिख लीजिए छः। बस हो गया। अब इसमें करना क्या है, पूछा गया आपसे बड़ी संख्या क्या होगी। तो बड़ी संख्या को निकालने के लिए क्या करेंगे दोस्तों, दोनों को प्लस कर देंगे, मतलब योग और अंतर दोनों को प्लस कर देंगे। कितना आ जाएगा छियालीस, और छियालीस को कर देंगे दो से डिवाइड, तो ये हो जाएगा आपका ट्वेंटी थ्री, और यही दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा, बड़ी संख्या हो जाएगी। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखिए बड़ी संख्या जब पूछा जाता है तो दोनों को प्लस करते हैं और दो से डिवाइड करते हैं, और छोटी संख्या जब पूछा जाता है तो बड़ी में से छोटी को माइनस करते हैं और दो से डिवाइड करते हैं, फिर आपका आंसर आ जाता है। वो हम अगला क्वेश्चन बताएंगे। ये क्वेश्चन दोस्तों आपकी समझ में आ गया होगा। योग दे रखा है, योग को लिख लीजिए, अंतर दे रखा है, अंतर को लिख लीजिए, और बड़ी संख्या निकालने के लिए क्या करेंगे, प्लस कर देंगे और दो से डिवाइड कर देंगे, आपका आंसर आ जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, दो संख्याओं का योग छत्तीस है तथा उनका अंतर बारह है, तो छोटी संख्या क्या होगी। दोस्तों वही करना है जो पहले किया था। योग दे रखा है आपको, योग लिख लीजिए, योग दे रखा है आपको छत्तीस और अंतर दे रखा है आपको बारह, अंतर आपको दे रखा है दोस्तों बारह, लिख लिया। बड़ी संख्या निकालने के लिए क्या करते हैं, दोनों को ऐड करते हैं और दो से डिवाइड करते हैं। और छोटी संख्या निकालने के लिए क्या करना होगा आपको, बड़ी में से छोटी को कर दीजिए माइनस, तो कितना आएगा, छत्तीस में से जब बारह को माइनस करेंगे तो चौबीस आएगा, और दो से कर देंगे इसको डिवाइड, तो आपका आंसर आ जाएगा बारह। ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर हो गया। दोस्तों जब बड़ी संख्या पूछी जाती है तो दोनों को प्लस करते हैं और दो से डिवाइड करते हैं, और छोटी संख्या पूछी जाती है तो बड़ी में से छोटी को माइनस कर देते हैं और दो से डिवाइड कर देते हैं, आपका आंसर आ जाता है। दोस्तों अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, दो संख्याओं का योग पचहत्तर है तथा उनका अंतर पच्चीस है, तो दोनों का गुणनफल क्या होगा। दोस्तों हमने छोटी संख्या निकालना सीख लिया, बड़ी संख्या निकालना सीख लिया, अब इसमें पूछा गया है गुणनफल क्या होगा। तो गुणनफल कैसे निकालते हैं दोस्तों, गुणनफल निकालने के लिए आपको क्या करना होगा, पहले बड़ी संख्या निकालनी होगी फिर छोटी संख्या निकालनी होगी। देख लेते हैं, योग है आपका, योग कितना है आपका, योग है पचहत्तर, अंतर है आपका पच्चीस। तो सबसे पहले क्या करना है, हमें बड़ी संख्या निकालनी है। तो बड़ी के लिए क्या करेंगे, दोनों को ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा सौ, दो से कर देंगे डिवाइड, कितना निकल के आ जाएगा पचास। ये हो गया आपका बड़ी संख्या। ठीक है दोस्तों, ये होगी बड़ी संख्या। आज छोटी के लिए क्या करेंगे, ज़्यादा में से कम को माइनस कर देंगे तो पचहत्तर में से पच्चीस को माइनस कर देंगे तो आ जाएगा आपका पचास, और पचास को कर देंगे दो से डिवाइड तो आ जाएगा आपका पच्चीस। ये होगी आपकी छोटी संख्या। ठीक है फ्रेंड्स, अब गुणनफल निकालने के लिए क्या करना होगा, गुणनफल निकालने के लिए क्या करते हैं, पहले बड़ी संख्या निकाल लेते हैं, फिर छोटी संख्या निकाल लेते हैं, फिर दोनों का कर देते हैं आपस में मल्टीप्लाई। बड़ी संख्या और छोटी संख्या का आपस में मल्टीप्लाई कर देते हैं तो 50 मल्टीप्लाई बाई 25 कर देंगे और आपका आंसर आ जाएगा। तो 25 पंजे 125 होता है, मतलब 125 होता है, और एक जीरो तो 1250, यही दोस्तों आपका आंसर हो गया। ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर है। दोस्तों जब गुणनफल पूछा जाए तो क्या करना है, एक बार बड़ी संख्या निकाल लीजिए, एक बार छोटी संख्या निकाल लीजिए, और गुणनफल के लिए क्या करना होगा, बड़ी संख्या और छोटी संख्या का मल्टीप्लाई करना होगा और उसके बाद आपका आंसर आ जाएगा। तो ये क्वेश्चन भी दोस्तों आपकी समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, दो संख्याओं का योगफल आठ है तथा उनका गुणनफल पंद्रह है, तो उनके व्युत्क्रमों का योगफल क्या होगा। दोस्तों पूछा क्या है, व्युत्क्रमों का योगफल क्या होगा। तो इस क्वेश्चन को करने की जो ट्रिक है वो कोई ट्रिक है ही नहीं, आपका आंसर सीधा सीधा क्वेश्चन में ही दिया गया है। जैसे हम बता दें आपको, योगफल कितना है आपका आठ, योग है दोस्तों आपका आठ दे रखा है, और आपका गुणनफल कितना दे रखा है पंद्रह। देखिए गुणनफल आपको दे रखा है पंद्रह, ठीक है। तो यही दोस्तों आपका आंसर हो गया आठ बट्टे पंद्रह ही दोस्तों आपका आंसर हो गया। कुछ भी नहीं करना इस क्वेश्चन में, और ना ही इस क्वेश्चन की कोई ट्रिक है। आपका जो योगफल दे रखा है वो आठ दे रखा है, और गुणनफल यहाँ पर आपको क्या दे रखा होता है, पहले अंतर दे रखा होता है, लेकिन क्या दे रखा है गुणनफल। जब योग और गुणनफल आपको दे रखा है और व्युत्क्रम का योगफल मांग रहा है तो कुछ भी नहीं करना उसमें, आपको जो योग है उसे ऊपर गुणनफल नीचे, मतलब आठ बटे पंद्रह सीधा सीधा आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। यही दोस्तों आपका आंसर है। इस क्वेश्चन को करने की कोई ट्रिक नहीं है, सीधा सीधा योगफल बट्टे गुणनफल आप रख दीजिए तो आपका व्युत्क्रम का योगफल आ जाएगा। यही दोस्तों आपका आंसर हो गया। तो ये क्वेश्चन दोस्तों आपकी समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, यदि किसी संख्या को 114 से भाग देने पर 21 शेष बचता है, यदि उसी संख्या को 19 से भाग देने पर क्या शेष बचेगा? ये हैं दोस्तों आपके चार ऑप्शन। जब आपको ऐसा क्वेश्चन दोस्तों दे दिया जाए कि 114 से भाग देने पर 21 शेष बचता है, यदि उसी संख्या को 19 से भाग देने पर क्या शेष बचेगा? दोस्तों यदि आपको दिया गया है 19 से भाग देने पर उसी संख्या को, तो आपके दिमाग में आ रहा होगा जिस संख्या को 114 से भाग दिया था उसी संख्या को 19 से भाग देने पर क्या शेष बचेगा। तो ऐसा नहीं है, 114 से भाग देने पर 21 शेष बचता है, यदि उसी संख्या को मतलब 114 से भाग देने पर जो शेष बचा है ये उस संख्या की बात कर रहा है, तो उस संख्या को 19 से भाग देने पर मतलब 21 को 19 से भाग देने पर क्या शेष बचेगा। ये मत सोचिए 114 से जिस संख्या को भाग दिया गया था उसी को 19 से भाग देना है, ऐसा नहीं है। 114 से भाग देने पर 21 शेष बचता है, तो इस 21 को भाग देने 19 से भाग देने पर क्या शेष बचेगा ये पूछा जाता है। तो यहाँ पर आप 19 से 21 में भाग दे दीजिए, 19 से भाग दे दीजिए आप 21 में, तो 19 एक कम 19 हो जाएगा और यहाँ पर 2 आपका शेष बचेगा। पूछा क्या गया, 19 से भाग देने पर क्या शेष बचेगा, तो 2 आपका शेष बचेगा। ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर हो गया। तो आपको कुछ नहीं करना होता है इस क्वेश्चन में। 114 से भाग देने पर 21 शेष बचता है, तो यदि उसी संख्या को 19 से भाग देने पर तो जो बीच वाली संख्या होती है उसको भाग देना होता है इससे, और आपका शेषफल आ जाता है। अब देखते हैं दोस्तों अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, यदि किसी संख्या को 35 से भाग दिया जाए तो शेष 4 बचता है, यदि उसी संख्या के वर्ग को 5 से भाग दिया जाए तो शेषफल क्या होगा। और यह है दोस्तों आपके चार ऑप्शन। अभी हमने एक क्वेश्चन देखा था, 35 से भाग दिया जाए तो 4 शेष बचता है, तो उसी संख्या के वर्ग को मतलब क्या कर 5 से भाग दिया जाए तो इसके मतलब हमने क्या बोला था, बीच वाली संख्या के भाग देना होता है, तो बीच वाली संख्या का वर्ग पूछा गया है तो वर्ग को 5 से भाग देना है। तो क्या करना है दोस्तों, आपको 4 का वर्ग करना है। 4 का मतलब उसी संख्या के वर्ग को पूछा गया है तो 4 का वर्ग कर दीजिए, कितना आएगा, 4 का वर्ग आ जाएगा आपका 16। तो 16 को क्या करना है, 5 से भाग देना है, 5 से भाग देंगे 16 को तो ये हो जाएगा 5 तिया 15, और जो शेष बचेगा वो कितना बचेगा, एक आपका शेष बचेगा। तो कितना शेषफल होगा, एक बचेगा। तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर हो गया। शेषफल पूछा गया है क्या होगा, तो शेषफल आपका एक होगा। यही दोस्तों आपका आंसर हो गया। तो ये क्वेश्चन भी आपकी समझ में आ गया होगा, इस टाइप के प्रश्नों को कैसे हल करते हैं। अब देखेंगे दोस्तों अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं और स्टूडेंट को करने में बहुत ही ज़्यादा परेशानी होती है कि इन प्रश्नों को कैसे हल करें। तो दोस्तों इस क्वेश्चन को देख लीजिए, उसके बाद इस तरह के कोई भी प्रश्न आ जाएगा आपको परेशानी नहीं होगी। पूछा गया आपसे कोई संख्या 35 से उतनी ही बड़ी है जितनी वह 71 से छोटी है, तो वह संख्या क्या है। तो 35 से बड़ी हो और 71 से छोटी हो, ऐसी संख्या यहाँ पर पूछी गई है कि वो संख्या क्या होगी। तो बहुत ही आसान तरीके से आप 2 से 3 सेकंड में ही उस संख्या को निकाल लेंगे, वो संख्या क्या है। और ये हैं दोस्तों आपके चार ऑप्शन, इन्हीं में से वो संख्या होगी। तो चलिए देख लेते हैं इसे करने का क्या तरीका है। आपको क्या पूछा गया है, 35 दी गया है तो 35 को यहाँ पर लिख लीजिए, लिख लिया, ठीक है। 71 दिया गया है तो प्लस इकहत्तर कर लीजिए, मतलब दोनों संख्याओं को आप जोड़ लीजिए और 2 से कर दो डिवाइड, ठीक है फ्रेंड्स। दोनों संख्याओं को जोड़ने के बाद 2 से कर दीजिए डिवाइड, तो देखिए आपने दोनों संख्या को जोड़ लेंगे, 5 और 1 कितना हो जाएगा 6, 3 और 7 10, 106 आ जाएगा। और 2 से इसको कर दीजिए आप डिवाइड, तो जब 2 से इसको डिवाइड करेंगे तो देखिए 2 से ये कितना चला जाएगा, 2 पंजे 10 और ये हो जाएगा 2 तिया 6, मतलब 53 बार ही चला जाएगा। तो यही दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी यही दोस्तों आपका आंसर है। अब ये आंसर कैसे है इसे आप चेक करेंगे, चेक करके भी आप देख सकते हैं। देखिए कैसे आंसर कितना निकल के आया है आपका 53।
ठीक है। और 53 में से आप 35 को माइनस करके देख लीजिए कितना आ जाएगा। 53 में से आपने 35 को माइनस किया तो कितनी बार आ जाएगा, देखिए 13 में से 5 जाएगा, 13 में से जब 5 जाएगा तो 8 आएगा, 4 बचेगा, 4 में से 3 जाएगा तो 1 आएगा, 18 आया है दोस्तों, ठीक है, 18 आया है। और देखिए यहाँ पे 53 में से माइनस कर दीजिए, प्लस कर दीजिए 18 को ही, तो ये कितना जाएगा, ग्यारह, ग्यारह हो जाएगा, 3 और 8 11, कैरी का 1, 1 1 2 और 5 7, ये आ जाएगा 71। तो देखिए यहाँ पर तिरपन में से माइनस पैंतीस किया तो अठारह, अठारह ही इसमें ऐड कर दिया, तो दोनों में देखिए माइनस कर देंगे तिरपन आ जाएगा, प्लस कर देंगे तो ये दोनों ही आप चेक करके देख सकते हैं। 35 और 71 को प्लस कर दीजिए, 2 से डिवाइड कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो इस तरह का कोई भी आपको प्रश्न मिल जाए कि उतनी ही छोटी है या उतनी ही बड़ी है, तो दोनों को प्लस करके आप 2 से डिवाइड कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और दोस्तों में भी शेयर करें। यदि आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए दोस्तों। धन्यवाद।